Dear student, good evening. स्वागत है आप सभी का हमारे ऑनलाइन क्लास ज्योग्राफी में। आज का हमारा अध्ययन विषय है pradeshik niyojan our vikas, और इसमें हमारा जो अध्ययन टॉपिक है वो है भारत के नियोजन प्रदेश। इसमें हम भारत को कितने नियोजन प्रदेश में बांटा गया है इसका अध्ययन करेंगे। तो अलग-अलग विद्वानों ने भारत को अलग-अलग नियोजन प्रदेश में विभक्त किया है, तो हम अलग-अलग विद्वानों के अनुसार भारत के नियोजन प्रदेश का अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम अध्ययन करेंगे पी सेन गुप्ता एवं गैलेना महोदय के अनुसार। थोड़ा सा सामान्य परिचय है इसका, दो लाइन का इसका अध्ययन कर लेते हैं। उन्नीस सौ इकसठ में रामचंद्र महोदय ने प्रथम बार भारत को पांच प्रमुख प्रदेशों में वर्गीकृत किया और इसके बाद उन्नीस सौ पैंसठ में जो पी सेन गुप्ता महोदय है इन्होंने छह प्रमुख नियोजन प्रदेशों में विभक्त किया है। ये इसका सामान्य जानकारी है। अब हम अध्ययन करते हैं भारत का नियोजन प्रदेश। तो पी सेन गुप्ता एवं गैलीना सदस्ययुक्त इनके द्वारा जो भारत के नियोजन प्रदेश है उनका अध्ययन करते हैं। तो इन्होंने भारत को प्रमुख सात नियोजन प्रदेशों में विभक्त किया है और मध्यम आकार के नियोजन प्रदेश इसके अंतर्गत सम्मिलित किए हैं। तो उनके वृहद प्रदेश कौन-कौन से हैं और उनके अंतर्गत मध्यम नियोजन प्रदेश कौन-कौन से हैं इसका अध्ययन करते हैं। तो वृहद प्रदेश में फर्स्ट है उत्तर पूर्वी नियोजन प्रदेश। इसके अंतर्गत जो मध्यम प्रदेश है वो है उत्तरी ब्रह्मपुत्र घाटी, निचली ब्रह्मपुत्र घाटी और खनिज प्रधान शिलांग पठार और उत्तरी व पूर्वी पहाड़ियाँ तथा बेसिन। इसके बाद है पूर्वी नियोजन प्रदेश। तो पूर्वी नियोजन प्रदेश के अंतर्गत जो है वो कोलकाता हुगली प्रदेश है, दामोदर घाटी है, ये पूर्वी भारत का क्षेत्र है ना। छोटा नागपुर और उड़ीसा का पठार है, दक्षिणी उड़ीसा की पहाड़ियाँ व पठार है, निचली गंगा घाटी और दार्जिलिंग पहाड़ियाँ व उप हिमालय वाला जो क्षेत्र है उसको सम्मिलित किए हैं। फिर है उत्तरी केंद्रीय नियोजन प्रदेश। अब उत्तरी केंद्रीय नियोजन प्रदेश कौन सा आएगा, इसमें हिमालय का जो उत्तरी भाग है वो और पश्चिमी गंगा का मैदान और पूर्वी गंगा का मैदान, इतना बस को सम्मिलित। फिर है केंद्रीय नियोजन प्रदेश। इसके अंतर्गत भारत का जो केंद्रीय क्षेत्र है, मध्य प्रदेश का पूर्वी भाग, पश्चिमी मध्य प्रदेश, बस्तर क्षेत्र और केंद्रीय मध्य प्रदेश, इतने को रखा गया है। फिर है उत्तर पश्चिमी नियोजन प्रदेश। उत्तर पश्चिमी नियोजन प्रदेश के अंतर्गत पंजाब का मैदान, दिल्ली संघ राज्य है, पश्चिमी राजस्थान, पूर्वी राजस्थान, हिमालय का पहाड़ी युक्त और जो दून और द्वार के नाम से जानते हैं उन क्षेत्र को, और कश्मीर घाटी, इसको सम्मिलित किया गया है। फिर है पश्चिमी नियोजन प्रदेश। तो पश्चिमी नियोजन प्रदेश के अंतर्गत मुंबई और उसका जो संनगर क्षेत्र है, मुंबई और नागपुर के मध्य का क्षेत्र है और तटीय महाराष्ट्र का क्षेत्र है, इतने को सम्मिलित किया गया है। और इसके साथ ही पश्चिम महाराष्ट्र का पठारी वाला क्षेत्र, पूर्वी महाराष्ट्र का क्षेत्र, मध्यवर्ती महाराष्ट्र का क्षेत्र, गुजरात मैदान, सौराष्ट्र क्षेत्र और कच्छ का क्षेत्र, इतना को सम्मिलित किया गया है।
फिर है दक्षिणी नियोजन प्रदेश। दक्षिणी नियोजन प्रदेश के अंतर्गत जो है वो तटवर्ती आंध्र प्रदेश, तेलंगाना क्षेत्र, रायल सीमा क्षेत्र, दक्षिण मध्यवर्ती औद्योगिक क्षेत्र, दक्षिण पूर्वी तटीय क्षेत्र, अन्नामलाई इलायची की पहाड़ियाँ व नीलगिरी की पहाड़ियाँ। और इनके साथ पश्चिमी तटीय क्षेत्र जो है उसको रखे गए हैं। और जो हिमालयन और पश्चिमी घाट क्षेत्र है, मैदानी क्षेत्र है और जो द्वीप समूह है, अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप समूह, इनको सम्मिलित किया गया है। तो सेन गुप्ता महोदय के अनुसार इतने वृहद और मध्यम आकार के नियोजन प्रदेश है भारत के। अब हम आगे अध्ययन करते हैं प्रोफेसर चटर्जी, चंद्रशेखर और प्रकाश राव जैसे विद्वानों के अनुसार भारत का नियोजन प्रदेश। तो इन विद्वानों ने समय अनुसार कार्यात्मक गतिशीलता, पारिस्थितिक संतुलन, अंतर प्रादेशिक संबंध, प्रादेशिक जीवन में विकास, आर्थिक सामाजिक कल्याण, इन सभी के आधार पर भारत को तेरह वृहद प्रदेश और छत्तीस मध्यम नियोजन प्रदेश में विभक्त किए हैं। अब इनका हम अध्ययन करते हैं और इनकी व्याख्या का भी अध्ययन करेंगे क्योंकि ये बहुत ही आवश्यक वाला है। तो फर्स्ट इन में हम अध्ययन करेंगे जो तेरह वृहद प्रदेश है, इनका अध्ययन करेंगे, यानी कि तेरह वृहद नियोजन प्रदेश का अध्ययन करेंगे। इसके बाद जो मध्यम आकार के नियोजन प्रदेश है छत्तीस, उनका अध्ययन करेंगे। फिर नीचे इनका व्याख्या भी है, थोड़ा थोड़ा सा उनका भी अध्ययन कर लेंगे। वृहदाकार नियोजन प्रदेश यानी कि वृहद नियोजन प्रदेश का अध्ययन कर लेते हैं। इसमें फर्स्ट वृहद प्रदेश है दक्षिणी प्रायद्वीपीय नियोजन प्रदेश है। इसके बाद है मध्यवर्ती प्रायद्वीपीय नियोजन प्रदेश, पश्चिमी प्रायद्वीपीय नियोजन प्रदेश और मध्य दक्कन प्रदेश, पूर्वी प्रायद्वीपीय नियोजन प्रदेश। तो जो प्रायद्वीपीय क्षेत्र है उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम, ये चार हिस्सों में बांट दिया गया है। फिर है गुजरात प्रदेश को इसमें सम्मिलित किया गया है, पश्चिमी राजस्थान प्रदेश, अरावली प्रदेश, ये सभी वृहद प्रदेश है ना। हाँ, जम्मू कश्मीर का जो लद्दाख प्रदेश है ये भी एक वृहद प्रदेश है। इसके बाद है सिंधु गंगा के मध्य का मैदानी और पहाड़ी प्रदेश, फिर है गंगा यमुना का मैदानी प्रदेश और अनुच्च गंगा का मैदानी प्रदेश और उत्तर पूर्वी प्रदेश, ये सभी वृहद नियोजन प्रदेश हो गया। अब भारत के मध्यम आकार का नियोजन प्रदेश का अध्ययन करते हैं। इसके अंतर्गत है दक्षिण प्रायद्वीपीय प्रदेश। तो दक्षिण प्रायद्वीपीय प्रदेश के अंतर्गत किसको किसको सम्मिलित किया गया है वो इसके मध्यम आकार के नियोजन प्रदेश कहलाते हैं। तो दक्षिण प्रायद्वीपीय के अंतर्गत है केरल वाला क्षेत्र जो दक्षिण में है, मद्रास भी कहाँ है, दक्षिण भारत में ही स्थित है, आपके तमिलनाडु और अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप, इतने को दक्षिण प्रायद्वीपीय प्रदेश के अंतर्गत सम्मिलित किया गया है। इसके बाद है मध्य प्रायद्वीपीय प्रदेश।
इसके अंतर्गत जो मध्यम नियोजन प्रदेश है वो कौन सा है? कर्नाटक का जो समुद्र तटीय व आंतरिक प्रदेश औद्योगिक प्रदेश है। फिर है रायलसीमा और समुद्र तटीय मैदानी प्रदेश, बेल्लारी हास्पेट खनन व औद्योगिक प्रदेश भी इसके अंतर्गत सम्मिलित किए गए हैं और तेलंगाना और समुद्र तटीय मैदानी प्रदेश को इसमें सम्मिलित किया गया है। इसके बाद आता है पश्चिमी प्रायद्वीपीय प्रदेश, तो इसके अंतर्गत कोंकण कृषि व औद्योगिक प्रदेश को सम्मिलित किए गए और बम्बई का दक्कन व कृषि औद्योगिक प्रदेश को सम्मिलित किया गया है। फिर है मध्यम दक्कन प्रदेश, तो मध्यम दक्कन प्रदेश के अंतर्गत नर्मदा घाटी क्षेत्र और बरार प्रदेश, इतने को सम्मिलित किया गया है। इसके बाद आता है पूर्वी प्रायद्वीपीय प्रदेश, तो इसके अंतर्गत उत्तर पूर्वी दक्कन का समुद्र तटीय मैदानी भाग, दंडकारण्य प्रदेश, महानदी बेसिन, सोन घाटी औद्योगिक प्रदेश और ब्राह्मणी नदी घाटी औद्योगिक प्रदेश, इतने को सम्मिलित किया गया है। फिर है गुजरात प्रदेश, तो गुजरात प्रदेश के अंतर्गत है गुजरात की पहाड़ियाँ व समुद्र तटीय मैदानी प्रदेश और कच्छावाड़ यानी कि कच्छ प्रदेश को। फिर है पश्चिमी राजस्थान का प्रदेश, तो इसके अंतर्गत है मरुस्थली जो क्षेत्र है वो और अर्धशुष्क मैदानी क्षेत्र है वो। फिर है अरावली प्रदेश, इसके अंतर्गत चंबल घाटी और कोटा औद्योगिक प्रदेश को रखा गया है, जयपुर और उदयपुर जो प्रदेश है उसको रखा गया है। फिर है जम्मू कश्मीर लद्दाख प्रदेश, तो इसके अंतर्गत है जम्मू कश्मीर और लद्दाख, ये दो चीज़ बस को सम्मिलित किया गया है। फिर है गंगा सिंधु के मध्य का मैदानी व पहाड़ी प्रदेश, इसके अंतर्गत कौन कौन से मध्यम क्षेत्र है? इसमें है भाखड़ा नांगल कृषि व औद्योगिक प्रदेश और पश्चिमी उत्तर प्रदेश व दिल्ली और पहाड़ी का प्रदेश। फिर है गंगा यमुना का मैदानी प्रदेश, इसके अंतर्गत कानपुर का औद्योगिक प्रदेश और पूर्वी उत्तर प्रदेश व बुंदेलखंड प्रदेश को रखा गया है। फिर है अनुच्च गंगा का मैदानी प्रदेश, तो इसके अंतर्गत है उत्तरी बिहार व कृषि औद्योगिक प्रदेश, कोलकाता हुगली औद्योगिक प्रदेश और उत्तरी पश्चिमी बंगाल का मैदान व सिक्किम दार्जिलिंग प्रदेश, इतने को रखा गया है। फिर है उत्तरी पूर्वी प्रदेश, इसके अंतर्गत है निचली ब्रह्मपुत्र घाटी व शिलांग का पठारी प्रदेश, ऊपरी ब्रह्मपुत्र घाटी व पहाड़ी प्रदेश और पूर्वी पहाड़िया व मैदानी प्रदेश। तो ये तेरह वृहद और मध्यम प्रदेश है। तो ये हो गया भारत का नियोजन प्रदेश। अब हम अध्ययन करेंगे भारत के जो नियोजन प्रदेश है उनका व्याख्या। तो ये हम अगले क्लास में अध्ययन करेंगे, इस क्लास में इतना ही।